Hello everyone, आज हम कर रहे हैं चैप्टर नम्बर फाइफ और क्लास एट इंग्लिश इट सो हैपन बुक का जिसका नाम है पेंसर सप्टेंबर इस चैप्टर में हम इस चैप्टर की समरी देखेंगे तो उच्छू करते हैं एक किंग और क्वीन होते हैं सियाम के उनकी बहुत सारी बेटियां होती है तो जो क्वीन और किंग है वो कंफ्यूज हो जाते हैं अपनी बेटियों का नाम लेने में इसलिए वो अपनी बेटियों का जो नाम है वो मंस के अकॉर्डिंग रख देते हैं जैसे सबसे बड़ी ज जो यंगेस्ट प्रिंसेस थी उसका नाम था सेप्टेमबर मेंस कि उनके जो टोटल बेटिया थी वो नौ थी जो किंग थे सियाम की उनकी एक आदत थी कि वो अपने बर्डे में किसी से गिफ्ट नहीं लेते थे बलकि बर्डे में दूसरों को गिफ्ट देते थे जब उनका तो उन्होंने अपनी सारी जो प्रिंसेस थी नाइन उन सबको एक एक तोता दिया एक गोल्डन केज में हर प्रिंसेस को गोल्डन केज में एक तोता दिया और जो प्रिंसेस थी वो तोते को सिफ़ गॉड सेव दा किंग और प्रिटी पॉली यानिक एक सौंग है वही बोलन वो यह सब देखके बहुत जादा रोने लगी उसके जो मेड थी यानि कि उसके जो दासी थी उसके साथ रहने वाली वो यह सोची थी कि इसे तो रात का खाना तक नहीं मिलना चाहिए क्योंकि इतनी सी बात पर रो रही है यह कितनी नॉंसेंस है कि गोते हैं कि उसे पाटी में जाना होताँ रात को तो इसलिए वो पिंसस सप्टेम्बर को बिना कुछ खिलाए फिला ही उसे सुला कर चली जाती है पिंसे सप्टेंबर सो रही होती तभी उसे एक अवास सी सुनाई देती आ भी बहुत मीठी आवाज वह वह बर्ड की जो गहा रहा हुता है पिंसे पथेमर के आपके पिंसे सप्टेंबर के पास आता है कि मुझे पता है कि मैं आपके तोते की तर सुंदर नहीं दिखता लेकिन क्या आप मुझे अपने तोते की जगे रख सकती है मेरा बाद से बहुत अच्छी है आपके तोते से तो तो पिंसे सब्टेंबर कहती है हाँ मैं तो मैं रख सकती है अगले सुबह पिंसे सब्टेंबर जो बर्ड को गुड मार्निंग बोलती है उसके बाद उसके जो मेर है वो बर् तो और अन्जिक व हमारे लUI की सब्तेंबर को अलग गयां तो अलग ग्याता है के पास आती है कि हमारी बैटेंग गवरा दॉले लेकिन ये जो बर्ड है ये बहुत अच्छा गारा गाता है तो किंग कहते हैं चाहे कुछ भी हमारी बेटी ने कम से कम उन्हें God Save the King और पीटी पॉली बोलना तो सिखाया और उसके बाद क्या होती है जो उनकी एड़ सिस्टर होती है वो प्रिंसे सप्तेंबर से चिरने लग जाती है और एक दिन वो सारे कठे मिलके प्रिंसे सप्तेंबर के पास आते हैं और कहते हैं कि हमें बहुत दुख है कि तुम्हारा तोता मर गया लेकिन चिंता मत करो हम अपने पॉकिट मनी से तुम्हें एक नया तोता दिलाएंगे और वो बहुत सुन्दर हो गया इस बर्ड से तो सब्से तोता करने चाहिए और मेरा बाल के पीट में उ भर कुंदर यह म्यारू ओं इस अऽ सब्सक्राओन चाहिए और सब चीज छोड़की तो पिंसे सब्टेंबर थोड़ी सोच में पढ़ जाती है कि सेफटी मुझे शायद करनी चाहिए और उसे केज में बंद करना चाहिए अचानक से क्या होता है कि जो वह बर्ड है वह पिंसे सब्टेंबर के कंदे पर अचानक से आके बैड़ जाता है केज में बंद कर देती है तो बर्ड पूछता है कि तुमने मुझे केज में क्यों बंद करा तो पिंसे सब्टेंबर कहते है मेरी ममा की जो कैट्स है न वो आज महल में बहुत ज़्यादा घूम रही है तो बर्ड कहता है तुम मुझे सुबह खोल देना इस पिंजरे से तो तुम्हारा कोई शिकार कर लगा तुम्हें कोई पकड़ के ले जाएगा हाना उसके बाद फिर मुझे बुरा लगेगा इसलिए तुम पिंजे के अंदर ही रहो लेकिन फिर क्या होता है कि बाड जो है वो कुछ नहीं खाता है दुखी सा होके बैट जाता है कि तुम मेरे लिए गाना गाओ मैं तुम्हें एक शुगर का पीस दूंगी लेकिन बड कुछ नहीं गाता और काफी दुन और खाता भी नहीं है रोटी बगएरा दाने बगएरा तो सब्तेंबर दुखी हो जाती है और वो अपने सिस्टर से पूस्ते कि हमें क्या अगर तो सि पड़ा हुआ है जैसे कि मर गया तो सब्तेंबर रोने लगते लिए उस बड को अपने हाथों से बहां निकालती है तो बड क्या करता है कि खड़ा हो जाता है और सब्सक्राइब कहती है कि तुम्हारी जान जादा इंप्रॉटेंट है तुम्हीं केज में रखने से तो सब् कुणकी वो बर्ड से लव करती था और प्टेंबर हमेशे अपनी खिड़की खुली रखती थी क्योंकि बड कभी भी आ जाता था तो पिंसे सब्तेंबर के खिड़की खुली होने के कारण वह बहुत सुन्दर होगी उसके जो बहने थी वह विंडो ऑपन ही करती थी भी खुला चोड़ते थी इसलिए वह बहुत ज्यादा गुसे वाली और चिड़ी सी और बसूरे से दिखने लगी और उनकी शादी नहीं होई तो इस स्टोरी में वैस इतना ही मिलेंगे नेक्स वीडियो में नेक्स चेप्टर के साथ अब एक लिए गुडबाई एंड थैंक कियुका